हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ नाजरीन, सलाम अलेकून नाजरीन, डॉक्ट दानिश प्रोग्राम पॉइंट आफ यू के साथ हाजिरे नाजरीन, एसन अकबाल साब का एक स्टेट्मेंट और वहीं से आज की बात शूरू करता हूँ आज मेरे साथ एक बहुत एहम शखसियत है जो साबिक प्राइम मिस्ट पाकिस्तान ये बहुत रिस्पेक्टबल नाम है मैं उनका तारूफ कराओंगा लेकिन वो कोट करते वे मैं बढ़ना चाहता हूँ उन्हें कहा था कि जी शर के खिलाब फसाद के खिलाब करप्शन के खिलाब तेशिदगर्दी के खिलाब और इंतशार के खिलाब जिहाद का हुक्म रियासत की जिम्हेदारी है यस आई एग्री है आपने बिलकुल सही कहा यह ने एक सवाल है इस पूरी कौम से और खुद एसन अगबाल साब से भी कि जब शर इंतशार फसाद करप्शन हुकूमत कर रही हो हुकूमत के लोग कर रहे हो तो फिर जहाद का एहलान कौन करेगा मेरे साथ आज जो मेहमान हैं साविख वजिर आजम मीर जफरॉल्ला खान जमाली सर आपका बहुत शुक्री आपके मुझे टाइम दिया है और इससे पहले कि मैं आपसे बात करूँ नाज़ीन एक छोड़े साथ देख लूँगा फिर वापस आते हैं वेलकम बेक नाज़ीन जमाली साथ सबसे जो पहला मेरा पॉश्चन होगा आपका एक स्टेट्मेंट है पार्लेमेंट में आपका बड़ा एक्सपियेंस है पार्लेमेंट का वजीर आजम भी हैं सीनियर मोस्ट इस्वट कावमी असंबली के आप रोको ने तो इसलिए पार्लेमेंट के मिजाज को बहुत अच्छी तरह आप समझते हैं सर बिल को अच्छी तरह समझते हैं ठीक है सर तो मेरा एक सवाल यह है कि क्या आप समझते हैं से पहले कि मैं आपके स्टेट्मेंट पे आऊँ कि क्या यह जो तहफुज खत्मे नभूवत का जो बिल पेश किया गया था है आप इसे साविश समझते हैं या क्लेरिकल मिस्टेक समझते हैं नहीं जी बिसमिल्लाहरमाने रहीं मैंने तो पहले दिन आप इसको मेरे खेर में ये नर्व रेकिंग था और वज़ए ये थी कि जो कमेटी थी मैंने वजीर साहब से पोच्छा वजीर कानूम जाइदामिज साथ मैंने के जी मैं आपसे ये तवक्व नहीं कर सकता था तो उन्हें बड़ा रूट ली कहा के वजी कमेटी ने किया मैंने नहीं किया मैंने का अच्छा तो इतने में स्पिकर साब जब आया असेंबली मिनसेशन स्टार्ट हुआ मैं स्पिकर साब को यहीं का मैंने के यह मेरी बात हुई थी तो वजीर कानूम ने का है केने की कमेटी ने किया मैंने का स्पिकर साब वो था फिर उसके बाद जब वावेला हो गया तो आपने फिर सारी कमेटी को बुलाया आपने वजीर कानूम को भी बुलाया क्या हम यह जसारत कर सकता हूँ कै आपने लचालो कहा जो हमने सुना टЕलैविजिण पे कि यह टेशिकनल मिस्टेक यह क्लेरिकल एरऄ है मैं जसारत करता हूँ आप से पोचने की स्पीकर साहिब कै आपने इन से पोचा कि किसनी किया अप कस्टोडियन हाउस के अब जिम्हेदार है सारे हाओ उसके पार्लिमेंट के अब ने पूछा इन से मैं आप से पूछा हूँ मेरा हक बनता है तो ने जवाब मुझे कोई ने दिया मैंने कहा तो फिर मेरी गुजारे सुन ले कि अगर के कमिटी ने किया है बकावले वजीर कानू महरबन करके खड़े हो जाए देखे जिसने किया गर कुछ ने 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 किया तो लामाला बेल तो गवर्मेन ने मूव किया है तो वजी साब खड़े हो जाए तो मैंने करिए इनमें से यह है कि सजाव में होनी चाहिए यह कि आसान बात नहीं है तो इस इन टॉल्रट ने कर सकते हैं अज पार्लिमेंट तो बार उनके पास जवाब नहीं है सर आपको रोका भी गिया बोलने से पार्लिमेंट में इस इशू के ओपर नहीं स्पीकर साफ की मज़र यह थी कि यह बिल इंटर्डूस तो उटने कर दिया था यह बिल डिसकर सो पास हो जाए मैंने कर दिया नहीं आप पैठे आरब से सुने मैं आपको चिट भेजी थी कि I want to speak on this मैं बीमार आदमी मैं बिस्तर से उटके आया हूं और मुझे है कि इतनी पार्डेमिट में किसी ने बोलाई नहीं हैं ताला बंदी लगी हुए जिबान की मैंने कर यह बड़ी जारती है कम उसकर मैं टॉल्डेट नहीं करूंगा नबरदाश करूंगा मैं मुसल्मान हूं और मैं समझता हूं कि सारे मुसल्मान हैं जो अकलियत हैं वो भी में पार्डेमिट हैं लेकिन क्या सर एक सवाल है अभी मैं आपके उस स्टेट्मेंट पर आऊंगा कि अल्ला करे मेरी मौत से पहले यह एसंबली वफात पाज़े बहुत बड़ा जुम्ला है और आपने आशिक रसूल का हाक अदा कर दिया पूरी दुनिया आपको सलाम करती है लेकिन ये कहने कि क्यों आप ये क्यों कहा आपने ये जुम्ला से अगर कि इस असेंबली ने जुनाब ऐसी ही चीज़े लानी है अगर कि इस असेंबली ने ऐसी ही चीज़े लानी है ना वो बताते हैं कि इसको इनिशेट किस ने किया है इसको आथराइज किस ने किया है इस कि इस से बड़े जूट और जूटा तरीका नहीं हो सकता अगर इस असेंब्ली ने यही कुछ करना है तो उसे बेतर है कि प्रेकप करके खुदा मारते हैं उनको जान खलास करें अलाला खैस खला फिर असेंब्ली की जरूत क्या है पिर आप एहकामा चलाते जाए यही वज़ा करें यही करें यह आन्दा दो कार्यूपरेशन आप समझते है यह अन्दा दुन हुआ है यह जान इमर के मेंबर आफ ने touch के दोनु दोनु सूरतों में मेंबर आफ ने यह बगर बढ़े हैं तो six quando अगर उस सब्थे बग़र किया है तो इसका मतलब है कि ये Member of National Assembly इतनी बड़ी तादाद में, इतने एहम बिल को पढ़े बगार करते हैं, तो ये तो पाकिस्तान की इस Assembly के ओपर बोज हैं, और अगर इन्हों ने पढ़कर किया है, तो फिर तो ये दारे इसलाम से बाहर हैं। प्रशर पड़ता है, तो ये ही committees हैं, ओकर करका अब ले आती हैं, किसी और ने कहा है, जैसे कि डॉन बीक्स थी, कहा किसने, मैं तक्रीर में कहा, कहा किसने, हुकम किसने दिया, सामने कौन दाया, सजा किस को में दी, ताइउन कैसे हो सर, कैसे हो सकता है, आप बताएं ताइउन कैसे हो सकता है, ये तो बाई बात यह है, मैंन कल्परिट कौन है, जिसको फौरी तोर पर सर हटाना चाहिए था, आपके ख्याल में कौन है, तेखिए, गर्वर्मेंट कैशू है, बिल उन्होंने पेश किया है, अगर कि कमिटी ने, ओके भी किया है, तो उन्होंने बिल जालें, कुछ नहीं होता, तूनि होँआ सर, आपका एक्स्पिज़िन्स क्या कहता है, कि वजीर जिमेदार है, आप भी समझते हैं, शेबाज शरीप ही कहते हैं, कि जी उसे निकालें, लेकिन वो वजीर निकाला नहीं जाता है, इसकी पीछे क्या बात है सर, आप प्राइम नहीं चलती चब तो इनिसार मुझे उसे मिला सेम्डी होर में तो मैंने का तुमने इस्तिफा दिया है मैंने का तुमने ये पता नहीं कि मेरे से कि मैंने कितने इस्तिफा दिया है मैंने क tutto minister of water and power होके बनते हो बी इस्तिफ़ा दिया उसूल की खातर मैंने as prime minister भी इस्तिफ़ा क्योंके आइन में यह है यह आइन में लिखा हुआ है तो और जो ministers हैं उनका जो head है वो prime minister होता है he is the chief of the cabinet तो उसका काम है उसके जिम्हेदारी है उसकी सवाब दीद है कि या तो मेमरों के नबस पे हाथ रखे इनकी नबस कैसे चलती है या तो फिर यह है कि इमानदारी से कहे कि भै ठीक आप इस काबिल नहीं आप जाए चुटी करें बाहर जब तक पाकिस्तानी सियासतदान बगएर कुर्सी पे बगएर उदा लिए खालिकुर्फियो बैटके सियासत करेगा तो सियासत सुदूरेगी नहीं तो नहीं सुदूरेगी सर्मेरा सवाल है यह जो खत्म नबुवत का जो बिल इसकी साज़िश दो साल से जो हमारी इतलाफ है पहले से हो रही है आप प्राइम निस्टर पाकिस्तान भी रहे हैं आप नफ समझते हैं पारलिमेंट के सीनियर तरीन मेंबर हैं इस वक्त भी सरा आप पारलिमेंट के मिजाज को भी समझते हैं मिनिस्टर को भी जानते हैं मिनिस्टर भी रहे हैं क्या मिनिस्टर इतना बड़ा फैसला अकेले कर सकता हैं सर इतना बड़ा बिल पाकिस्तान इसलामी जमूरिय पाकिस्तान जिसका रियक्शन देखा गया अरी में बड़ा बेना रिंगते उ में आब कर सकता हैं। कि अ